नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है SIKHO SIKHAO चैनल पे। मैं हूं तुलसी महतो। आज मेरा सेकंड वीडियो है एमएस वर्ड पे। मैंने होम पे बता दिया था, अगर मेरा जो पहला वीडियो है अगर आपने नहीं देखा हो तो आप उसे एक बार जरूर देख लें ताकि आपको शुरू से सारी चीजें समझ में आ जाए। तो चलिए देर ना करते आज के वीडियो को शुरू करते हैं। होम पे जितनी भी सारी चीजें थी मैंने आपको बता दिया था शॉर्ट में, ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। इंसर्ट पे आते हैं। इंसर्ट पे सबसे पहले यहां पे दिया हुआ है कवर पेज का ऑप्शन। तो यहां पे जैसे क्लिक करते हैं ना तो यहां पे ढेरों डिजाइनिंग बनी हुई है, ठीक है। पेज की अगर कवर आपको बनानी हो तो यहां पे डिजाइनिंग बनी हो, बस मान के चलिए ये है, तो इस पे क्लिक कर देते हैं। जैसे इस पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए एक डिजाइनिंग सी बनी हुई है, बनी बनाई हुई है, आपको कुछ भी नहीं करना। ये देखिए यहां पे आपसे पूछा जा रहा है डॉक्यूमेंट टाइटल, ठीक है। तो आपका जो भी टाइटल हो आप उसे यहां पे लिख दीजिए। जैसे मैं लिखता हूं SIKHO SIKHAO। अब यहां पे सब टाइटल है तो यहां पे भी मैं वही चीज लिख देता हूं, ठीक है। यहां पे डेट दिया हुआ है, ठीक है, मैंने यहां पे डेट भी कुछ इस तरह से लिख दिया है। नीचे आते हैं, यहां पे इंटरनेट कैफे देखिए पहले से ले लिया, कंपनी नाम जो है उससे आप कुछ भी लिख दीजिए इस तरह से, तो बस आपकी जो है कवर पेज तैयार है, है कि नहीं। अब यहां पे है ब्लैंक पेज। अगर आपको यहां पे एक ब्लैंक पेज चाहिए तो बस यहां पे ब्लैंक पेज पे क्लिक कीजिए तो एक आपके पास ब्लैंक पेज आ जाती है और कुछ इस तरह से, ठीक है। ये देखिए हमारे कुछ इस प्रकार से। अब देखिए यहां यहीं पे हमें चाहिए कि नहीं इस लाइन पे ना यहीं से पेज अलग हो जाए, ठीक है। पेज को मान के चलिए आपके पास एक पेज है और वहीं से आपने फाड़ दिया, लेकिन यहां पे फाड़ा नहीं जाएगा, यहां पे होगा यूं कि वहीं से वो अलग पेज पे चली जाएगी। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको यहां पे दिखाता हूं, equal to R A N D rand bracket start, और मैं लिखता हूं टू कॉमा फाइव ब्रैकेट क्लोज और इंटर। तो इतना सारा मेरे पास डमी टेक्स्ट आ गया है। मैं चाह रहा हूं यहां से ना पेज ब्रेक हो, टूट जाए, यहां से अलग पेज पे चला जाए, बस यहां पे क्लिक कर देना है। अब देखिए हुआ यूं कि इतना सारा एक पेज पे और इतना सारा दूसरे पेज पे आ गया है। I hope कि ये चीज आप लोगों को समझ में आ रही है। मैं कंट्रोल प्लस ए करता हूं, सारा जितना भी मेरे पास पेज है वो सारा सेलेक्ट हो जाएगा कुछ इस तरह से, और डिलीट करते हैं तो डिलीट हो जाएगा। ये देखिए अब एक ही पेज हमारे पास बचा हुआ है। ओके गाइस, तो हमारा जो है यहाँ पे देखिए पेज मैंने आप लोगों को बता दिया, ये जो पेज है ये। अब यहाँ पे आता है टेबल, ठीक है, illustration, add, media, link, comments, header and footer, text और सैम्बल्स, ठीक है। तो मैं वही चीज आप लोगों को बता रहा हूं जो आपको ज्यादातर यूज में होगा। सारी चीजें तो छोटी छोटी वीडियो पे कवर नहीं होगी, आप लोग एडवांस वीडियो जरूर देखिएगा, उस पर मैं आपको सारी चीजें कवर कर दूंगा। तो टेबल पे आते हैं, यहां पे देखिए जितने भी आपको कॉलम्स रो चाहिए, ठीक है, कॉलम रो, ठीक है, जितने भी आपको चाहिए वो यहाँ पे है। मान के चलिए यहाँ पे इस तरह से आपको चाहिए टेन तक है, आपको इलेवन भी चाहिए तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं इलेवन। और इधर कितना चाहिए, इधर आप कुछ भी ले लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखिए कुछ भी यहाँ पे लिखते हैं, जैसे कि मान के चलिए नंबर, और टैब में प्रेस कर रहा हूं, अगले सेल पे चले जाते हैं, यहां पे लिखूंगा मैं नेम, फिर टैब में प्रेस कर रहा हूं फादर नेम, फिर मैं टैब प्रेस कर रहा हूं, फिर मैं टैब कर रहा हूं, ओके। तो इस तरह से आपको फिल करना है। अब टैब टैब जैसे मैं प्लेस करने जा रहा हूं, अब मान के चलिए मुझे ये सारी चीजें नहीं चाहिए, बिल्कुल भी नहीं चाहिए, ठीक है। अब नहीं चाहिए तो नहीं चाहिए, तो यहीं पे राइट क्लिक कीजिए, यहां पे डिलीट सेल का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, डिलीट कर दीजिए। आप देख सकते हैं एक हमारा कम हो गया है, ठीक है। फिर से मैं डिलीट करता हूं, अब देखिए दो हमारा कम हो गया है, डिलीट कर दीजिए, तीन कम हो गया है। तो इस तरह से भी आप जो है डिलीट कर सकते हैं, बिल्कुल। इसी पे हो गए, अगर मैं जैसे ही टैब प्रेस करूं ऑटोमेटिकली नीचे मेरा क्रिएट हो गया है। मैं राइट क्लिक करता हूं, यहाँ पे ढेरों ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। टेक्स्ट डायरेक्शन का ऑप्शन है, अगर आपको टेक्स्ट को इस तरह से लिखना है तो आप ओके कर दीजिए। अब ये देखिए डेट ऑफ बर्थ किस तरह से लिखा हुआ आ जा रहा है हमारा, तो ये भी काफी अच्छा है। ये देखिए, तो अगर आपको इस तरह से लिखना हो तो आप यहाँ पे टेक्स्ट डायरेक्शन पे इसका जो है चेंज कर सकते हैं। अब ये ठीक तो है, ठीक है। इसी पे क्लिक हो, अगर हम लोग डिजाइन पे आते हैं तो डिजाइन पे एक चीज आपको मिल जाएगा यहाँ पे बॉर्डर स्टाइल का। ये देखिए तरह तरह के बॉर्डर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और यहाँ पे अगर आप जा रहे हो तो ये देखिए ढेरों आपको डिजाइनिंग है, वो डिजाइनिंग यहाँ पे ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। हम लोग डिजाइन पे आते हैं और नॉर्मल ले लेते हैं, जो हमारा नॉर्मल था उसे ही ले लेते हैं। लेआउट पे आएंगे, लेआउट पे देखिए यहाँ पे स्प्लिट सेल दिया हुआ है, इंसर्ट दिया हुआ है, इरेजर दिया हुआ है। अभी हमने किस तरह से डिलीट किया तो वो सारी चीजें हैं यहाँ पे। मैं सबसे पहले इसे जो है जिस तरह का था यहाँ पे टेक्स्ट उसी तरह से कर देता हूँ। ओके, मैं टैप कर देता हूँ, एक नीचे आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ऑटो फिट का दिया हुआ है, आप यहाँ पे ऑटो फिट कंटेंट कर लीजिए। अब देखिए अपने आप एडजस्ट हो गया, date of birth, mother name, father name, name, number, ये सारा ऑटोमेटिकली हो गया, आपको कुछ भी नहीं करने की जरूरत है, ठीक है। यहीं पे आपको टेक्स्ट डायरेक्शन भी मिल जाता है, ये देखिए, ठीक है। तो फिलहाल ये हमें नहीं चाहिए। अब हम लोग क्या करना है, यहाँ पे यहीं पे थे ना हम लोग, टैब प्रेस करते नीचे आते हैं, मैं वाल देता हूँ यहाँ पे आ, ठीक है, तो इस तरह से आप नाम जो है लिख सकते हैं। अब देखिए कि होता यूँ है कि अगर नाम जो है तो ये ऑटो एडजस्ट है, ठीक है, लेकिन अगर आप ऑटो एडजस्ट नहीं किए हो, ठीक है ना, यहाँ से ये तो ऑटो एडजस्ट हो रहा है, लेकिन आपने यहाँ पे ऑटो एडजस्ट नहीं किया हो, ये देखिए पूरा विंडो जो भी पेज है ना उसके हिसाब से ये सेट होगा, और यहाँ पे ये जो टेक्स्ट है उसके हिसाब से, ये देखिए। तो मैं अगर यहाँ पे और भी लिखना चाह रहा हूं तो ये देखिए नीचे आ गया। तो नीचे जब आता है, इन सारे टेक्स्ट को अगर हमें सेंटर पे लाना हो, अभी ये देखिए कहां पे है, इस नाम को यहाँ पे सेंटर पे है क्या, नहीं है, सारे को सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल प्लस ई कर देंगे, तो अब देखिए जो टेक्स्ट है ना वो सब आपको सेंटर पे दिखाई देता होगा। ओके, आई होप कि ये चीज आपको समझ में आ रही हो। अभी देखिए हम लोग इंसर्ट पे ही थे, लेकिन कहां कहां चले गए। जैसे ही अभी देखिए आपको वो देखिए डिजाइनिंग भी नहीं दिखाई देता होगा, लेआउट भी नहीं दिखाई देता होगा। तो टेबल जैसे हम लोग क्रिएट करते हैं और यहाँ पे कुछ लिखते हैं तो ये देखिए ऑटोमेटिकली डिजाइनिंग आ गया और लेआउट आ गया। ये चीज आपको समझना है, ठीक है। तो लेआउट पे हमें और भी अगर जैसे कि मान के चलिए यहाँ पे और चाहिए, ये देखिए ऑटोमेटिकली आ गया ना, ये देखिए, ये देखिए। तो इस तरह से यहाँ पे सेल, रो, कॉलम जो भी है आप बना सकते हैं। स्प्लिट का मीन्स यहाँ पे अगर है हम लोग और इस स्प्लिट पे क्लिक करते हैं, ये कितने चाहिए आपको, दो एक क्लिक कर दिए, ये देखिए यहाँ पे दो भाई हो गए ना। फिर से अगर इसी पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे देखिए मैं इसी पे रहता हूं, लेआउट पे जाऊँगा और यहाँ पे देखिए अब मैं इसे सिक्स कर देता हूं और ओके कर दूं ना, तो यहाँ पे देखिए छह आ गया। ओके गाइस, ये मैंने ऑटो फिट तो आप लोगों को बता ही दिया। अब देखिए इसी पे क्लिक है तो ही आएगा लेआउट, और अगर बाहर क्लिक कर देते हैं तो लेआउट गायब हो जाएगा। तो हम लोग इसी पे क्लिक है, यहाँ पे एक इरेजर का ऑप्शन है, इरेजर ले लेते हैं। अगर मान के चलिए ये नहीं चाहिए तो बस इसे डिलीट करते हैं इस तरह से, ये देखिए इस तरह से आप इसे जो है ना डिलीट कर सकते हैं। ये देखिए हमारा डिलीट भी हो गया, इरेज हो गया। अगर आपको यहाँ पे ये जो डिलीट है, डिलीट सेल्स, जैसे कि मैंने अभी आपको यहाँ से राइट क्लिक करके लाया, वो चीज यहाँ पे शॉर्ट दिया हुआ है। अब यहाँ पे ड्रॉ टेबल, तो आप इस तरह से भी ड्रॉ कर सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। वो कलर इसलिए आ रहा है कि हमने राइट क्लिक करके यहाँ से ना इसे सेलेक्ट किया हुआ है, इसलिए कलर आ रहा है। अब देखिए कलर नहीं आएगा, आई होप कि ये चीज आप लोग समझ में आ रही हो। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टेक्स्ट दिया हुआ है, अलाइन सेंटर पे चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पे दी हुई है, हम लोग अभी सीखते जाएंगे और आगे जाके एक ही दिन में अभी हम लोग इंसर्ट पे हैं और अभी हम लोग टेबल ही सीख रहे हैं। ओके गाइस, तो फिर से हम लोग इंसर्ट पे आते हैं। ये तो था टेबल। टेबल के बारे में मैंने एक वीडियो पहले से ही बनाया हुआ है, अगर आप उसे देख लें तो ठीक है, और नहीं तो मैं आगे आने वाले और वीडियो में टेबल के बारे में बताऊंगा। अभी बस मैं आपको शॉर्ट बता के आगे बढ़ जा रहा हूं, ठीक है। और यहां पे आपका जो है वर्क हो ही जाएगा। ओके गाइस, तो आपको क्या करना है, पिक्चर पे आना है और आपने जहां कहीं भी इमेज रखी हो ना उसे ला सकते हैं। तो मेरे पास फिलहाल Instagram का है, मैं इसे इंसर्ट करता हूं यहाँ पे। तो ये देखिए हमारे पास हमारे पास कुछ इस तरह से Instagram की इमेज आ गई। आप अपना भी इमेज ला सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से थोड़ा सा इसे छोटा कर लेता हूं। ये देखिए यहाँ पे इस कॉर्नर को पकड़ के, ठीक है। अब देखिए ये मूव नहीं होगी, यहाँ पे काफी ज्यादा आपको प्रॉब्लम आ रही है। आप चाह रहे हैं कि इस कॉर्नर पे सेट हो जाए तो आप क्या कीजिएगा, तो सबसे पहले यहां पे देखते हैं, इस इमेज को लाने के बाद यहां पे फॉर्मेट हमें मिल गया है। तो यहां पे छोटी सी एरो पे क्लिक करेंगे, आपको यहां पे ढेरों डिजाइनिंग मिल जाएंगी। ये देखिए ऑटोमेटिकली ये डिजाइनिंग पे कन्वर्ट होते जा रहा है। जो भी आपको डिजाइनिंग पसंद हो, अगर आप चाह रहे हो कि नहीं ये ठीक है, ये तो ठीक है, ये पुराने वर्जन में कुछ और दिया हुआ है, न्यू वर्जन है तो इसलिए इस पे कुछ और दिया हुआ है, तो आप लोग थोड़ा सा इसे ध्यान दीजिएगा। ये देखिए मूव नहीं हो रही है, ठीक है। तो इसी पे डबल क्लिक है, जैसे इस पे डबल क्लिक करते हैं तो आपके पास पुराने वर्जन पे यहां पे देखिए वार्प टेक्स्ट करके आएगा, यहां पे इस तरह से कुछ टेक्स्ट, ठीक है। लेकिन इस पे न्यू वर्जन पे क्या किया, यहीं पे दे दिया हुआ है। अब इसे हम जहां पे एडजस्ट कराना चाह सकते हैं एडजस्ट करा सकते हैं। ये देखिए और छोटा करना चाह रहे हैं छोटा कर दीजिए, तो इस तरह से। और इस पे एक चीज दिया हुआ है, उसे भी आपको ध्यान दे देना है कि इसी पे क्लिक है, डबल क्लिक करते हैं तो यहां पे आ जाएंगे। यहां पे पोजीशन दिया हुआ है, ऑटो सेट है, जहां कहीं भी चाहिए ये ऑटोमेटिकली उसी जगह पे सेट हो जाएगा। अगर आपको छोटी करनी हो तो आप छोटी भी कर सकते हैं। ओके, तो हम लोग इन सब के बारे में देखेंगे आगे जाके। फिर से मैं चलूंगा इंसर्ट पे, एक यहां पे आउटलाइन पिक्चर दिया हुआ है, तो सीधे आपके पास अगर इंटरनेट कनेक्शन है तो आप यहां पे देखिए बिंग इमेज सर्च का दिया हुआ है, वन ड्राइव का दिया हुआ है, तो वहां से इमेज ला सकते हैं। मेरा इंटरनेट कनेक्शन ऑफ है, नहीं तो मैं आपको वो चीज दिखा देता। ओके, तो चलिए मैं इसे डिलीट कर देता हूं। अब यहां पे आता है शेप्स, तो यहां पे ढेरों शेप्स आपको मिल जाएंगी, बने बनाए डिजाइनिंग है।
तो सबसे पहला यहाँ पे एक है, वो है रिसेंटली यूज्ड शेप, जो भी हाल ही में यूज किया गया हुआ वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो इसे तो आप मत देखिए, यहाँ पे लाइंस दिया हुआ है, आपको किस तरह के लाइनें चाहिए, ठीक है। ये तो हमने एक लाइन ले ली। अब यहाँ पे फॉर्मेट फिर देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे ढेरों स्टाइलिश कलर डिजाइनिंग दी हुई है। ये देखिए प्रीसेट पहले से ही है, मान के चलिए ये चाहिए तो बस ये हो गया। ये देख लीजिए, हम्म, यहाँ पे आपको फॉर्मेट में ये सारी चीजें, कलर देखिए, कलर चेंज करना हो आप कलर कर सकते हैं। अब मान के चलिए थोड़ी सी आपको विड्थ इसकी बढ़ानी हो तो ये देखिए इस तरह से विड्थ भी बढ़ा सकते हैं। हमारा इतना तो हो गया, आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। ये देखिए इसे और इधर इस तरह से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। अगर आपकी लैपटॉप स्क्रीन थोड़ी सी छोटी हो ना तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, ये इसे पकड़ के इस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं आप। ओके, इंसर्ट पे ही फिर से हमें जाना है, शेप्स पे जाना है। तो ये तो हो गया लाइन है, यहाँ पे तरह तरह के लाइन दी हुई है। यहाँ पे रेक्टेंगल है, तरह तरह के रेक्टेंगल है, आपको जो भी रेक्टेंगल पसंद हो। ये देखिए यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे ढेरों आपको डिजाइनिंग मिल जाएंगी। यहाँ पे और देखिए इस तरह से टेक्स्ट लिखना है या इस तरह से जिस तरह का आपको टेक्स्ट चाहिए लिखने के लिए, मान के चलिए आप इस तरह का लिखना चाह रहे हो तो यहाँ पे लिखना शुरू कर दीजिए। जैसे आप लिखते हैं और बाहर पे क्लिक करते हैं तो वो टेक्स्ट देखिए उसी तरह से मुड़ गया हुआ है। तो काफी इजी है इस पे टेक्स्ट को लिखना। चलिए ये भी हो गया। फिर से हम लोग इंसर्ट चलते हैं, उसी पे और एक चीज है, यहाँ पे एक दिया हुआ है बेसिक शेप्स पे, यहाँ पे टेक्स्ट इस तरह से एक्स बॉक्स बनाइए और यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। तो ये भी काफी ज्यादा मुझे पसंद है। कंट्रोल जे कर देता हूं, यानी कि जस्टिफाई हो जाता है कंट्रोल जे से जस्टिफाई, यानी कि मैंने मेरा पहला वीडियो देखे होंगे आप, तो उस पर यहाँ पे जस्टिफाई मैंने आपको बताया हुआ था। तो ये देखिए, तो ये काफी अच्छा मुझे लगता है। जैसे कि मैं सारे को हटा देता हूं और लिखता हूं यहाँ पे इंटर। ये देखिए मेरे पास इस तरह से टेक्स्ट आ गया है, बहुत सारे आ गए हैं। सारा सेलेक्ट करता हूं और यहाँ पे जस्टिफाई कर देता हूं, तो इस साइड भी बराबर आ गया। अब मुझे चाहिए कि नहीं यहाँ पे कुछ चीज लिखना है, इंसर्ट पे आऊंगा, शेप्स पे आऊंगा और यहाँ पे ले लूंगा ये जो टेक्स्ट बॉक्स है इसे, और मुझे यहाँ पे कुछ इस तरह से इसे लिखना है। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ पे इसे ही कॉपी करके डाल देता हूं। ये देखिए, अब यहाँ पे ये सारी चीजें आपको ध्यान देने की, यहाँ पे वो सारी चीजें भी नहीं दिख रही है, है कि नहीं?
ये देखिए, इस पे जैसे क्लिक किए तो जितना हमारा टेक्स्ट था, जिधर भी लेके जाएंगे, इधर लेके जाएंगे, वो टेक्स्ट वहीं से गायब है, यानी कि यहां से स्टार्टिंग हो गई। ये चीज देखिए, और ये टेक्स्ट हमारा यहाँ पे अलग है। ओके गाइस, आई होप कि ये चीजें आपको समझ में आ रही हो। ये ऑटो एडजस्ट है, यहाँ पे इस तरह से ऑटो एडजस्ट हो जाता है। मैं सारे को सेलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ, फिर से आऊंगा इंसर्ट पे। आई होप कि ये चीजें आप लोग को, अब यहाँ पे इस तरह के शेप्स दिए हुए हैं, ये देखिए। तो बाकी सब में तो सारी चीजें एक ही जैसी है, ये देखिए। ठीक है, ये चीज बता सकता हूं मैं, आप लोग को समझ में आ जाएगी। यहाँ पे देखिए ये येलो कलर की दिखाई दे रहा है ना, इसे पकड़ के आप मूव भी करवा सकते हैं या दूर इस तरह से करा सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पे एक रोटेट का ऑप्शन से इसे घुमा सकते हैं, ये देखिए इस तरह से घुमा सकते हैं। तो चलिए फिर से इंसर्ट पे आते हैं और यहाँ पे शेप्स पे, तो यहाँ पे ढेरों सारे दिए हुए हैं, जैसे कि आपको प्लस चाहिए तो यहाँ पे इस तरह से प्लस भी आ जाएगा। ये देखिए, ये जो येलो कलर का दिख रहा है उससे देखिए ये क्या होता है, ये देखिए थोड़ी सी पतली हो गई, ये देखिए ये मोटी हो गई इस तरह से, ये देखिए, तो इस तरह से इसका। ओके, चलिए कंट्रोल प्लस ए करते हैं, डिलीट करते हैं। ये हमारा डिलीट हो गया। फिर से मैं इंसर्ट पे आऊंगा। आई होप कि ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई हो। अब यहाँ पे स्मार्ट आर्ट का ऑप्शन मिल जाता है आपको, ये जो भी आपको पसंद हो ओके कर दीजिए। ये देखिए, सबसे पहले तो इमेज अगर आपको इसमें लगानी हो तो यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए और आपके सिस्टम पे जहाँ कहीं भी आपने इमेज रखी हो उसे यहाँ से ब्राउज कर लीजिए। ये देखिए मेरे पास Facebook की इमेज है, मैं Facebook ले आया तो यहाँ पे वही Facebook वाली इमेज हमारे पास आ गई है। फिर से मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ, ब्राउज करूंगा, यहाँ पे मेरे पास Instagram की इमेज है, मैं उसे यहाँ पे ले आता हूँ। ये देखिए, फिर से मैं क्लिक करता हूँ और मेरे <laughs> इस सिस्टम पे ज़्यादा इमेज है नहीं तो मैं फिर से ही Facebook की इमेज ले लेता हूँ। ओके, अब यहाँ पे जो भी टेक्स्ट लिखना है, जैसे मैं लिख देता हूँ SIKHO SIKHAO, ये देखिए हो गया ना। अब यहाँ पे लिखता हूँ Facebook, यहाँ पे लिख देता हूँ गूगल, ये देखिए, तो हमने कुछ इस तरह से कितनी आसानी से ये चीज बना लिया।
ओके गाइस, तो ये भी चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ, कहीं कि देखिए मैं सारे चीजें नहीं बता पा रहा हूँ, शॉर्ट में बता रहा हूँ जो जो चीजें इंपॉर्टेंट होती है। यहाँ पे आ जाता है एक चार्ट का ऑप्शन, ठीक है। तो चार्ट पे जैसे क्लिक करते हैं तो pie chart, bar chart, area वगैरह वगैरह सारे हैं, जो भी आपको चीजें आपके हिसाब से है उसे आपको यहाँ पे ले लेना है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ पे जो है ना तरह तरह के आपको चार्ट मिल जाएंगे, आपको जो भी चार्ट पसंद हो। ये देखिए, अब मान के चलिए मुझे ये पसंद है या ये पसंद है, जो भी हो, चलिए यही ठीक है, तो बस ओके कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये आ गया ऑटोमेटिकली हमारा एम एस एक्सेल। अब आपको एक्सेल की आइडिया अभी अगर नहीं है, जिनको नहीं पता, तो आप सिंपल सा समझिए। यहाँ पे मान के चलिए कोई गांव है, ठीक है, चार गांव है और उनकी जनसंख्या यहाँ पे है, तो मान के चलिए मैं जनसंख्या दे देता हूं दो हज़ार, ठीक है, और इस गांव की मैं जनसंख्या दे देता हूं यहाँ पे सात हजार, सॉरी पांच हजार, ठीक है, और इसकी जनसंख्या दे देता हूं सात हजार, और इसकी जनसंख्या को दे देता हूं मैं आठ हजार। अब देखिए उसी के हिसाब से यहां पे मेरे पास इस तरह से बन के आ गया है। फर्स्ट है मान के चलिए ये कलर, ये देख लीजिए यहाँ पे कलर सिंबल दिया हुआ है। सेकंड कलर देख लीजिए यानी कि ये है। थर्ड कलर देख लीजिए यानी कि ये है, और फोर्थ कलर देख लीजिए यानी कि ये है। तो इस तरह से आप चार्ट को कर सकते हैं। तो और भी चार्ट हैं, अगर आप करना चाह रहे हो तो आप कर सकते हो। यहाँ पे चार्ट डिजाइनिंग के लिए दिया हुआ है, ये देखिए तरह तरह के यहाँ पे डिजाइनिंग दी हुई है। ये अगर आपको चाहिए तो ठीक है। यहाँ पे देखिए ये तेईस परसेंट है, ये बत्तीस परसेंट है, ये थर्टी सिक्स परसेंट है, ये नाइन परसेंट है। ओके गाइस, तो आज के लिए बस इतना ही। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे जानेंगे कि ये सारे हेडर फुटर क्या-क्या चीजें हैं, और हम लोग डिजाइन पे भी जाएंगे, सारे चीजें देखेंगे। आप लोग मेरे साथ बने रहिए, और अगर अभी तक तो आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, have fun, bye bye.